Hey guys, welcome back to my channel shikhaqueen70। कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। तो देख सकते हैं आज का हमारा रेसिपी है Dahi Bhindi Recepi, जो कि खाने में तो टेस्टी और डिलीशियस है ही, बनाना भी बहुत आसान है। आज इसे हम बनाने वाले हैं बहुत ही कम इंग्रेडिएंट जो हमारे पास घर में 24 our available होता है, उसी इंग्रेडिएंट से हम बनाने वाले हैं। बहुत कम मसाला, बहुत कम तेल का यूज़ करके आज हम बनाने वाले हैं। ये रेसिपी है जो कि बिल्कुल भी हेल्दी है, बिल्कुल भी एक्स्ट्रा ऑयल एक्स्ट्रा मसाला नहीं है। देख सकते हो आप, देखने से ही आपको पता चल रहा होगा, लेकिन हाँ खाने में बहुत डिलीशियस है। एक बार ट्राई ज़रूर करना। इसके लिए आपको दही एक्स्ट्रा चाहिए और कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं चाहिए आपको। सारे मसाले घर में होते हैं, प्याज घर में होते हैं, मिर्ची घर में होते हैं। भिंडी आपको मार्केट से लाना है और इसे अच्छे से वॉश कर लेना है। वॉश करके आपको सुखा लेना है और इसका अपर और लोअर पार्ट जो एक्स्ट्रा है उसे काट के हम थोड़ा सा साइड कर देंगे। और अगर आपके भिंडी लंबे हैं तो इसे 4 पार्ट में, 3 पार्ट में, 2 पार्ट में, जितने मर्जी आप उतने पार्ट में कर सकते हो। बट हाँ, भुंजिया जैसा छोटा छोटा बिल्कुल मत करना, थोड़े बड़े ही रखना और ज़्यादा भी बड़े मत रखना, ज़्यादा बड़े मुझे पसंद नहीं है। और आपकी मर्जी, अगर आपको बड़े पसंद हो तो आप साइज़ में काट सकते हो, साइज़ आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हो। इसी तरीके से सारे भिंडी को हम काट के ले लेंगे। उसके बाद लेंगे हम एक कढ़ाई या पैन, उसमें डालेंगे तेल और जीरा। जीरा को चटकने देंगे। उसके बाद हम डालेंगे कटी हुई भिंडी जो हमने साइड के में काट के रखा था। उसे 5 से 6 मिनट तक गोल्डन ब्राउन होने तक पकाएंगे। देख सकते हो, इसे भिंडी को अच्छे से फ्राई कर लेना है 5 से 6 मिनट तक। और जब हल्का गोल्डन ब्राउन हो जाए, देख सकते हो भिंडी हमारी फ्राई हो चुकी है। ज़्यादा फ्राई नहीं करना, बिल्कुल जलाना नहीं है। नॉर्मल फ्राई 5 से 6 मिनट तक सफिशियंट है। कुछ इस तरीके से कलर हो जाना चाहिए भिंडी का। और उसके बाद क्या, इसे हम निकाल लेंगे। और सेम कढ़ाई या सेम पैन में आप फिर से 1 चम्मच तेल डालो और उसमें 1 चम्मच जीरा डालो। उसके बाद क्या, 3 से 4 हरे मिर्च डालो बीच से काट के। आपको ज़्यादा तीखा खाना पसंद हो तो आप ज़्यादा मिर्ची का यूज़ कर सकते हो। और बारीक कटे हुए प्याज डालेंगे। मैंने यहाँ तीन साइज़, तीन मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं, इसको बारीक चॉप्ड करा है। और प्याज को भी गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। उसके बाद क्या, जिंजर गार्लिक का पेस्ट ऐड करना है, इससे फ्लेवर काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस होता है। और उसके बाद कुछ नहीं करना, आपको दही लेना है, बिल्कुल फ्रेश दही लें आप, मीठी दही नहीं होनी चाहिए, खट्टी हो चलेगा, ज़्यादा मीठी दही मत लेना। और उसमें ऐड करेंगे हम धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, Garam Masala, Kasoori Methi, Kashmiri Red Chilli Powder. हल्दी इसमें हम नहीं ऐड करेंगे, हल्दी हम प्याज में ऐड करेंगे। और नॉर्मल तीखी लाल मिर्च मैंने यूज़ करा है। और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। और फिर उसके बाद हमारा प्याज भी फ्राई हो चुका है, इसमें अब हम डालेंगे हल्दी। और जो हमने दही मसाला मिक्स करके रखा है, इस मसाले को भी हम प्याज में ऐड करेंगे, देख सकते हो। और इस टाइम आपको गैस का फ्लेम जो है बिल्कुल लो रखना है और दही डाल के कंटिन्यूअसली 2 से 3 मिनट तक आपको चलाना है, ताकि दही फटे ना, फट, फटे टाइप की सब्ज़ी ना हो हमारी। तो दही को कंटिन्यूअसली चलाना है। आप चाहें तो गैस का फ्लेम ऑफ भी कर सकते हैं, उसके बाद आप दही ऐड करें। बट मैंने यहाँ गैस को फ्लेम बिल्कुल लो रखा है, उसके बाद दही ऐड करा, कंटिन्यूअसली 2 से 3 मिनट तक चलाया और उसके बाद भिंडी मिक्स करा है। फिर टेस्ट अकॉर्डिंग नमक डालेंगे। और उसके बाद क्या, जो दही वाली कटोरी थी ना जिसमें मसाले लगे हुए थे, उसी कटोरी में मैंने पानी डाला है। मसाला बिल्कुल वेस्ट नहीं होना चाहिए ना।
तो उसके बाद क्या थोड़ा सा भिंडी, क्योंकि भिंडी आधी फ्राई हो चुकी है और आधी पक चुकी है ऑलरेडी, तो हमें थोड़ा सा ही पकाना है, ज़्यादा नहीं, भिंडी बहुत जल्दी पक जाती है। तो वही मैंने कटोरी में थोड़ा सा पानी ऐड करा और इसे ढक के आपको पाँच से छः मिनट तक फिर से पका लेना है। उसके बाद क्या आपको जितनी ग्रेवी चाहिए आप अपने अकॉर्डिंग पानी डालो और उसके बाद हमारी दही वाली भिंडी बनके तैयार है। देख सकते हो कितना यम, कितना अमेजिंग रेसिपी है। बिल्कुल कम मसाले में ये Bhindi Ki Sabji बनके तैयार हुई है। गर्मा गर्म आप इसे रोटी, चावल, नान, पराठा किसी भी चीज़ के साथ सर्व करो, बहुत अमेजिंग रेसिपी है। एक बार ट्राई ज़रूर करना और अपना एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। और हाँ, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटा दबाना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, bye bye, take care, subscribe.